मैं Madhu Chaudhary, associate professor in government Lohia college Churu. आज हम cytology में Microtubules पर चर्चा करेंगे। Microtubules एक्टिन फिलामेंट्स और इंटरमीडिएट फिलामेंट्स के साथ मिलकर साइटोस्केलेटन का निर्माण करते हैं। कोशिका के आकार को निश्चित बनाए रखने के लिए और कोशिका के भीतर व दो कोशिकाओं के मध्य विभिन्न पदार्थों के संचालन हेतु कोशिका में सूक्ष्म नलिकाएँ यानी Microtubules, एक्टिन तंतु यानी एक्टिन फिलामेंट्स और मध्यस्थ तंतु यानी इंटरमीडिएट फिलामेंट्स से बना साइटोस्केलेटन होता है। सूक्ष्म नलिकाएँ और मध्यस्थ तंतु कोशिका की संरचना तथा कार्य के निर्धारण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। यहाँ हम देख रहे हैं कंपोनेंट्स ऑफ साइटोस्केलेटन। ये एक्टिन फिलामेंट्स हैं जिनका डायामीटर सेवन नैनोमीटर होता है। यहाँ हम देख रहे हैं इंटरमीडिएट फिलामेंट्स जो फाइब्रस पॉलीपेप्टाइड से बने होते हैं और इनका डायामीटर होता है दस नैनोमीटर। ये Microtubules हैं जो ट्यूबुलिन डाइमर्स से बने होते हैं और इनका डाइमर, सॉरी, डायामीटर होता है ट्वेंटी फाइव नैनोमीटर। Microtubules या सूक्ष्म नलिकाएँ। सूक्ष्म नलिकाओं को सर्वप्रथम रॉबर्टीस और फ्रेंची ने माइलिनेटेड नर्व सेल्स के एक्सोप्लाज्म में देखा और इनका नाम दिया न्यूरोट्यूब्यूल्स। पादप कोशिकाओं में सूक्ष्म नलिकाओं की उपस्थिति को सर्वप्रथम, सर्वप्रथम लेडबेटर और पोर्टर ने उन्नीस सौ तिरसठ में देखा। Distribution या वितरण जब हम इसका देखते हैं तो सूक्ष्म नलिकाएँ अमीबा, स्लाइम मोल्ड और स्तनधारियों की परिपक्व लाल रुधिर कणिकाओं के अतिरिक्त अधिकांश जंतु तथा पादप कोशिकाओं में पाए जाने वाले अवयव हैं और सूक्ष्म नलिकाएँ विभिन्न प्रकार की कोशिकीय संरचनाओं में पाई जाती हैं, जैसे कि सीलिया और फ्लैजिला अर्थात पक्ष्माभ और कशाभिका में। इसके अलावा सेंट्रोसोम और बेसल बॉडीज़ में हम इन्हें देखते हैं। न्यूरल प्रोसेसेस में यानी तंत्रिका प्रक्रम में हमें ये दिखाई देते हैं। माइटोटिक एपरेटस यानी समसूत्री उपकरण में हमें दिखाई देते हैं। विभज्योतिकी कोशिकाओं के कॉर्टेक्स में हम इन्हें देख सकते हैं। लंबी कोशिकाओं तथा कुछ अन्य संरचनाओं जिनमें तंतु रूपी संरचनाएँ होती हैं उनमें ये उपस्थित होते हैं।
Position या स्थिति अगर इनकी कोशिका में देखी जाए तो ये प्राय बाह्य कोशिका द्रव्य में बिखरी हुई देखी जाती हैं। ये रचनाएँ कोशिका के लंबवत अक्ष के समान अभिविन्यासित यानी ओरिएंटेड हो सकती हैं। ये रचनाएँ दो कोशिकाओं के मध्य पाए जाने वाले डेस्मोसोम्स वाले क्षेत्र में काफ़ी स्पष्ट नज़र आती हैं और सेंट्रियोल से संबंधित होती हैं। कई कोशिकाओं में ये संपूर्ण कोशिका द्रव्य में फैली रहती हैं और कभी-कभी इन्हें केंद्रक में भी देखा जा सकता है। संरचना अगर हम इनकी देखें, सूक्ष्म नलिकाएँ नलिका रूपी बेलनाकार संरचनाएँ होती हैं जो अशाखित होती हैं, यानी remarkably straight and uniform in size, तथा इनकी लंबाई कई माइक्रोन तक हो सकती है। ये 20 से 30 नैनोमीटर अर्थात 200 से 300 एंगस्ट्रॉम तक मोटी और खोखली नलिका रूपी संरचनाएँ हैं। अगर इनका ट्रांसवर्स सेक्शन लिया जाए तो ये सूक्ष्म नलिकाएँ तेरह उप इकाइयों के गोलाकार क्रम में लगी संरचना के समान दिखाई देती हैं। इन उप इकाइयों का व्यास पाँच से सात नैनोमीटर आकार होता है और गोलाकार होती हैं। ये उप इकाइयाँ प्रोटोतंतु कहलाती हैं, यानी प्रोटोफाइब्रिल्स, तथा इनका जो केंद्रीय अक्ष है या सेंट्रल कोर है उसके चारों ओर ये स्पाइरली अरेंज रहती हैं, कुंडलिनी रूप में व्यवस्थित रहती हैं। केंद्रीय अक्ष सामान्यतः खाली होता है, लेकिन कभी-कभी कुछ डेंस डॉट्स और सेंट्रल रॉड्स पाई जाती हैं। जैसा कि हम यहाँ पर देख रहे हैं, ये ट्रांसवर्स सेक्शन है एक माइक्रोट्यूब्यूल का और यहाँ हमें ये तेरह गोलाकार उप इकाइयाँ नज़र आ रही है। इसका डायामीटर माइक्रोट्यूब्यूल का वो 20 से 30 नैनोमीटर साइज में होता है और एक जो सब यूनिट है, जो यहाँ पर 13 सब यूनिट्स हैं, उसमें से एक सब यूनिट का जो डायामीटर है, या हम यूँ भी कह सकते हैं कि जो माइक्रोट्यूब्यूल की जो वॉल है उसकी थिकनेस 5 से 7 नैनोमीटर साइज तक होती है। और इसका जो सेंट्रल कोर है, ये सेंट्रल कोर जनरली खाली होता है, लेकिन कभी-कभी यहाँ पर कुछ डेंस डॉट्स या फिर सेंट्रल रॉड पाए जाते हैं। जो सब यूनिट्स हैं, इसकी जो 13 सब यूनिट्स इसके पाए जाते हैं, इनको हम प्रोटोफाइब्रिल्स कहते हैं।
माइक्रोट्यूबुलर Structure ट्यूबुलिन प्रोटीन की दो इकाइयों, जिन्हें हम इसकी उप इकाइयाँ बोलते हैं, सब यूनिट्स बोलते हैं, अल्फा और बीटा, उनके डाइमर से फॉर्म होती हैं। ये जो अल्फा और बीटा सब यूनिट्स के डाइमर हैं, ये डाइमर से ये Microtubules आवश्यकता अनुसार साइटोप्लाज्म में बनते और बिगड़ते रहते हैं। इनका बनना निर्भर करता है मैग्नीशियम आयन के कंसंट्रेशन पर, और जब टेम्परेचर लगभग सैंतीस डिग्री सेंटीग्रेड होता है तो ये डाइमर से Microtubules फॉर्म होते हैं। जब टेम्परेचर ज़ीरो डिग्री सेंटीग्रेड हो और कैल्शियम आयन का कंसंट्रेशन ज़्यादा हो तो ये Microtubules अपने डाइमर्स में जो अल्फा और बीटा सब यूनिट से बने होते हैं उसमें टूट जाते हैं। तो कंटिन्यूअस ये होने वाला प्रोसेस है, ये एक डायनामिक प्रक्रिया है जो निरंतर चलती रहती है, और जो अल्फ़ा और बीटा से बने डायमर हैं उनसे Microtubules का निर्माण और Microtubules का पुनः उसके डायमर में टूटना लगातार चलता रहता है। एक जो माइक्रोट्यूब्यूल है, जैसा हम पहले देख चुके हैं कि इसका डायमीटर लगभग 25 नैनोमीटर होता है। इसकी वॉल क्योंकि 5 से 7 नैनोमीटर साइज़ के होते हैं, एक जो सब यूनिट है उसकी थिकनेस उतनी है, तो इसका जो सेंटर पार्ट है या सेंट्रल कोर है, इस सेंट्रल कोर का डायामीटर वो 14 नैनोमीटर साइज़ का होता है। माइक्रोट्यूब्यूल का एक एंड प्लस एंड होता है, जहाँ से जो डाइमर्स हैं अल्फ़ा और बीटा ट्यूबुलिन वो इसमें जुड़ते रहते हैं, फॉर्मेशन होता रहता है Microtubules का, और वो एंड जहाँ से ये डाइमर इससे अलग होते हैं उन्हें हम कहते हैं माइनस एंड। Chemical composition अगर देखा जाए तो प्रत्येक उप इकाई जो अल्फ़ा और बीटा ट्यूबुलिन इसमें है उसका सेडिमेंटेशन कोफिशिएंट यानी अवसादन गुणांक सिक्स एस होता है, और प्रत्येक ट्यूबुलिन डाइमर अल्फ़ा ट्यूबुलिन तथा बीटा ट्यूबुलिन नामक दो गोलाकार पॉलीपेप्टाइडों से बनी उप इकाइयों से बना होता है। प्रत्येक उप इकाई का आणविक भार साठ हज़ार डाल्टन होता है, और अल्फ़ा और बीटा ट्यूबुलिन के संगठन से जो डाइमर बनते हैं उन डाइमर का आणविक भार या मॉलिक्यूलर वेट एक लाख दस हज़ार से एक लाख बीस हज़ार डाल्टन तक होता है। ट्यूबुलिन में काइनेस तथा एटीपेज सक्रियता भी पाई जाती है।
जैसा कि हम यहाँ पर देख रहे हैं, ये ट्यूबुलिन पूल है जहाँ पर डाइमर अल्फ़ा और अल्फ़ा और बीटा ट्यूबुलिन से बने हुए डाइमर्स मौजूद हैं। जब इनकी असेंबली होती है तो ये माइक्रोफिलामेंट्स बनते हैं। ये मोनोमर के फॉर्म में अल्फ़ा और बीटा यहाँ पर हैं, जिनसे डाइमर फॉर्म होने के बाद में इसके ये फॉर्मेशन होता है। डाइमर्स जब एक साथ असेंबल होते हैं तो Microtubules फॉर्म होते हैं। कॉल्चिसिन और दूसरे कई ऐसे केमिकल्स हैं, ऐसे फैक्टर हैं जो ब्लॉक करते हैं इनकी असेंबली को। अगर कॉल्चिसिन उपस्थित हो तो डाइमर से Microtubules का फॉर्मेशन अवरुद्ध होता है। सूक्ष्म सूक्ष्म नलिकाओं की यानी Microtubules की इकाई जो डाइमर हैं वो प्रोटीन ट्यूबुलिन सैंतीस डिग्री सेंटीग्रेड पर बहुलीकृत होता है, यानी डाइमर फॉर्म करता है और इससे सूक्ष्म नलिकाओं का निर्माण होता है। अर्थात जो अल्फ़ा और बीटा ट्यूबुलिन है, ये इस तरह, ये अल्फ़ा और ये बीटा ट्यूबुलिन इस तरह से एक के बाद एक ये मॉलिक्यूल अरेंज रहते हैं और इस तरह से इनका पॉलीमराइजेशन होता है और Microtubules का निर्माण होता है। ट्यूबुलिन प्रोटीन के अतिरिक्त कुछ और प्रोटीन माइक्रोट्यूब्यूल से संबंधित होते हैं, जिन्हें एम ए पी एस यानी माइक्रोट्यूब्यूल एसोसिएटेड प्रोटीन्स कहा जाता है। ये सूक्ष्म नलिकाओं की निरंतर परिवर्तन, परिवर्तनशील संरचना का नियमन करते हैं, अर्थात रेगुलेशन करते हैं। कई माइक्रोट्यूब्यूल एसोसिएटेड प्रोटीन्स पॉलीमराइजेशन को बढ़ावा देने के लिए या डीपोलराइजेशन को बाधित करने के लिए सूक्ष्म नलिकाओं को स्थिर करने के लिए कार्य करते हैं और अन्य माइक्रोट्यूब्यूल एसोसिएटेड प्रोटीन्स सूक्ष्म नलिकाओं को कम स्थिर बनाते हैं या यूँ कहें कि ट्यूबुलिन डाइमर बनने की प्रक्रिया को बाधित करते हैं। तो Microtubules का फॉर्मेशन यानी उसकी असेंबली और उसकी डिसएम्बली, ये दोनों उससे संबंधित जो दूसरे प्रोटीन्स हैं उनके द्वारा रेगुलेट किया जाता है, यानी उसका नियमन किया जाता है। सूक्ष्म नलिकाएं ध्रुवीय संरचनाएं हैं जिनका एक शीर्ष धनात्मक और दूसरा ऋणात्मक होता है। सेंट्रोसोम में ऋणात्मक शीर्ष धसे रहने के कारण स्थायी होता है तथा धनात्मक शीर्ष ट्यूबुलिन प्रोटीन डाइमर जुड़ने पर वृद्धि करता है।
हम इसे इस प्रकार समझ सकते हैं कि ये एक ये एक माइक्रोट्यूब्यूलर Structure है, तो इसमें इस प्रकार से स्पाइरली अरेंज रहती हैं। ये अल्फ़ा सब यूनिट्स हैं और ये बीटा सब यूनिट्स हैं और ये क्रम हमेशा ऐसा ही रहता है। ये दोनों मिलकर अल्फ़ा और बीटा के डाइमर्स इस तरह से स्पाइरली अरेंज रहते हैं। अगेन फिर अल्फ़ा पार्टिकल्स अरेंज रहते हैं, फिर उसके बाद में फिर बीटा पार्टिकल्स इसी तरह अरेंज रहते हैं। अब जो इसका फॉर्मेशन हो रहा होता है, एक सिरा इसका होता है जहाँ से ये जुड़ रहे होते हैं, ये जो डाइमर्स हैं अल्फ़ा और बीटा सब यूनिट्स के जो दोनों डाइमर्स हैं ये एक तरफ से जुड़ रहे होते हैं, इसको हम कहते हैं ये इसका धनात्मक सिरा है। और दूसरा सिरा जहाँ से ये अलग होते हैं इससे, उसे हम इसका ऋणात्मक सिरा बोलते हैं। तो जो इसका धनात्मक सिरा है वहाँ से तो ये जुड़ेंगे, और जो सेंट्रोसोम होते हैं उसमें ये जो इसका ऋणात्मक सिरा है ये उसके अंदर धंसा रहता है। क्योंकि ये ऋणात्मक सिरा उसके अंदर धंसा रहता है तो यहाँ से डाइमर्स अलग नहीं होते और ऐसी स्थिति में ये जो संरचना होती है वो स्थायी हो जाती है। तो जो ऋणात्मक सिरा होता है वो सेंट्रोसोम में धंसा रहता है और जो धनात्मक शीर्ष होता है, इसका जो धनात्मक सिरा होता है वहाँ पर ये जो ट्यूबुलिन डाइमर्स हैं अल्फ़ा और बीटा ट्यूबुलिन से बने हुए, ये उसके साथ में जुड़ते रहते हैं और उसकी वृद्धि करते हैं। सूक्ष्म नलिकाओं को जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर विबहुलीकरण या पृथक्करण करने के पश्चात यदि मैग्नीशियम आयन तथा जीटीपी ऊर्जा स्रोत के रूप में मिलाए जाएं तो सूक्ष्म नलिकाएं सैंतीस डिग्री सेंटीग्रेड पर पुनः बहुलीकृत हो जाती हैं, यानी पॉलीमराइज्ड हो जाती हैं। मैग्नीशियम आयन जीटीपी के अतिरिक्त एमएपीएस यानी माइक्रोट्यूब्यूल एसोसिएटेड प्रोटीन्स, सूक्ष्म नलिकीय संगठित प्रोटीन भी सूक्ष्म प्रोटीन के बहुलीकरण के लिए आवश्यक होते हैं, यानी सूक्ष्म नलिकाओं के बहुलीकरण के लिए आवश्यक होते हैं। अर्थात सूक्ष्म नलिकाओं की उप इकाइयों के बहुलीकरण में माइक्रोट्यूब्यूल एसोसिएटेड प्रोटीन भी आवश्यक होते हैं।
फंक्शंस यानी कार्य इनके। सूक्ष्म नलिकाएं कोशिका के निम्न महत्वपूर्ण कार्य करती हैं। नंबर एक, सूक्ष्म नलिकाएं विशिष्ट रूप से पक्ष्माभों की तरंगित गति और कशाभों और एक्सोस्टाइल गति से संबंधित होती हैं। सूक्ष्म नलिकाएं कोशिका विभाजन के समय समसूत्री उपकरण यानी माइटोटिक एपरेटस या तर्कु यानी स्पिंडल के रूप में पाई जाती हैं, अर्थात उनका निर्माण करती हैं। ये गुणसूत्रों के सेंट्रोमियर वाले स्थान से संलग्न रहती हैं तथा इनके संकुचन से गुणसूत्र विपरीत ध्रुवों की ओर गमन करते हैं। ये रचनाएं कोशिका का आकार निर्धारित करती हैं तथा इसके घटकों के पुनर्वितरण को नियंत्रित करती हैं। इस प्रकार सूक्ष्म नलिकाएं साइटोस्केलेटन यानी कोशिकीय कंकाल की तरह कार्य करती हैं। सूक्ष्म नलिकाएं कोशिका में सूक्ष्म परिसंचरण तंत्र यानी माइक्रो सर्कुलेटरी सिस्टम की तरह कार्य करती हैं, जिससे जल एवं अकार्बनिक आयनों के अंतःकोशिकीय संवहन में मदद मिलती है। भ्रूणीय परिवर्धन के समय सूक्ष्म नलिकाएं कोशिका विभेदन यानी सेल डिफ्रेंसिएशन में महत्वपूर्ण भूमिका अदा करती हैं। पादप कोशिकाओं में सूक्ष्म नलिकाएं कोशिका द्रव्य धाराएं तथा साइक्लोसिस से संबंधित होती हैं। कुछ प्रोटोजोआ जैसे कि नासुला में सूक्ष्म नलिकाएं भोजन और कोशिका द्रव्य ग्रसनी में धकेलने का कार्य करती हैं। तो जैसा हम यहाँ समझ सकते हैं कि माइक्रो सर्कुलेटरी सिस्टम यानी जो साइटोप्लाज्म है उसमें क्योंकि सारे में ये न्यूक्लियस है, यहाँ Microtubules फैले हुए रहते हैं और ये क्योंकि नलिकाओं के समान संरचनाएं होती हैं तो कोशिका द्रव्य में जो संचरण होता है पदार्थों का उसमें ये हेल्प करती हैं, अर्थात माइक्रो सर्कुलेटरी सिस्टम का निर्माण करती हैं। सेल डिफ्रेंसिएशन में हम इसकी भूमिका जब देखते हैं तो जब कोई भी अपरिपक्व या इमेच्योर सेल है और वो मेच्योर होकर टिश्यू का निर्माण जब करती हैं सेल्स, तो उसमें कोशिका का शेप भी अलग-अलग प्रकार का होता है। कभी वो इलांगेट हो जाती हैं, तो अलग-अलग जो शेप कोशिकाओं का रहता है उसको सपोर्ट देने के लिए, उसको निश्चित बनाए रखने के लिए Microtubules की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। तो सेल डिफ्रेंसिएशन में इनका बहुत महत्वपूर्ण रोल होता है। उसी प्रकार क्योंकि जो साइटोप्लाज्म है उसमें मॉलिक्यूल्स का, आयंस का और जो दूसरे पदार्थ हैं उनके सर्कुलेशन में इसकी क्योंकि बहुत महत्वपूर्ण भूमिकाएं हैं Microtubules की, तो साइक्लोसिस यानी जो कोशिका द्रव्य का मूवमेंट होता है उसमें भी इसका रोल होता है। इसी प्रकार जो सूक्ष्म जीव हैं, जैसे प्रोटोजोआ हैं, उनमें जो हम देखते हैं कि सेल में एक साइटोफेरिक्स पाया जाता है। इस साइटोफेरिक्स में मूवमेंट जो खाद्य पदार्थों का होता है, जो यहाँ पर बहुत सूक्ष्म सीलिया और सीलिया पाए जाते हैं। वो सीलिया जो क्योंकि ये एक्वेटिक एनिमल्स हैं तो जल की जो धाराएँ हैं, वाटर करंट्स हैं, उनका फ्लो इन सीलिया के मूवमेंट के कारण होता है। जैसे यहाँ ये साइटोफेरिंग्स है, ये साइटोफेरिंग्स में यहाँ पर ये सीलिया होते हैं और ये वाटर करंट्स इनके मूवमेंट से इधर आते हैं और इन वाटर करंट्स के साथ ये जो जल की धाराएँ हैं, इनके साथ जो सूक्ष्म जीव हैं वो भी इस साइटोप्लाज्मिक फेरिंग्स में अंदर चले जाते हैं। यानी यानी हम ये कह सकते हैं कि भोजन को धकेलने का कार्य जो सूक्ष्म जीव हैं उनके साइटोप्लाज्मिक फेरिंग्स में वाटर करंट्स के साथ या वाटर करंट्स के फ्लो को बनाए रखकर किया जाता है। और ये जो सीलिया और फ्लैजिला होते हैं, इनका बेसल बॉडी क्योंकि माइक्रोट्यूब्यूल से बनी हुई संरचना है, तो इस प्रकार माइक्रोट्यूब्यूल की बहुत महत्वपूर्ण भूमिका हो जाती है इस प्रकार के प्रोसेस में या प्रक्रिया में, जहाँ पर साइटोप्लाज्मिक फेरिंग्स में भोजन को धकेला जाता है या साइटोप्लाज्मिक फेरिंग्स के द्वारा भोजन ग्रहण किया जाता है। इस प्रकार हमने देखा कि माइक्रोट्यूब्यूल्स जो अवयव हैं या घटक हैं किसी कोशिका के, उनकी संरचना और उनके कार्य क्या हैं। Thank you.